अब आपको प्राब्लिम को फिक्स कर सकते तो यह प्राब्लिम जो है दोस्तों आपको कोई भी अप्लिकेशन हो सकते हैं तो आपको क्या करना है और क्या करना है आज की इस वीडियो पर मैं आपको यही सौलेशन बताने हो लो आउकर अपको प्रॉब्लिम जो फिक्स करना है वीडियो को आन तक जरूर देखे और solution को follow करें वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को subscribe करें और bell icon को click करें ताकि आपको latest update मिल सकें तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तो सबसे पहले हमें क्या करना है अगर कोई भी application stop हो जाते हैं तो जाएं मोबाईट सेटिंग पर जाने से पहले दोस्तो आपको एक चीज़ और कर लेना है वह प्लेटर का काम प्लेटर पर जाएं और प्लेटर में जाके दोस्तो आप उस application को search करें जो 4 स्टॉप हो रहा है या फिर stop हो रहा है तो उस application को search करें और update करें जैसे कि हो गया pixel lab तो pixel lab है तो उपर search में जाए टाइब करें पिक्सल लेप और उसको अपडेट कर दें अगर कोई game है कोई game application तो उसको जाके अपडेट कर दें ठीक है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस्ट मिल जाएगा तो यहाँ पर जाएए यहाँ पर जाने के बाद आपको जो है वह application search करना है जिसी कि मैंने कहा था आपको कोई application हो सकते है या फिर यहाँ पर कोई gaming का application हो सकते हैं ठीक है तो बस चलिए आपर मोबाइल एजिन का chunk कर दाए एगर मोबाइल एजिनी स्टॉप हो जाते तो आपको क्या एक और एक हैं और कर आप七 और स्टॉबर करने और इसका देटा क्रेर लो जाते तो आप वह वहवी नहीं कर सकते बहस्ट स्टॉप कर दीजिए और उसका जो क्लियर कर दीजिए काम बन जाएगा ठीक है लेकिन यहाँ पर अगर आपको problem आ रहा है पिक्सेल लेब पर तो आपको क्या करना है फोर्स टॉप तो करना ही है clear data पर क्लिक करके clear all data करके ok कर देना है उसके बार उसके permission जो रहेगा उसको allow कर दिज़े और उसके बार back कीजिए mobile को restart कीज़े problem soft ठीक है इस तरीके से आप यहाँ पर जो है problem को fix कर सकते हैं और दोस्तो सारे सार अगर आपका mobile software जो है वो update version का नहीं है तो about phone पर जाए system update पर click करें और software को update कर दे software update करती है आपका जो problem जो issue है वो fix हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पर problem को solve out कर सकते हैं तो बस दोस्तों यह एक सही तरीका था जो कि मैंने आपको बता रिया है इसके मदद से आप कोई भी application जो इसको fix कर सकते हैं related पर अगर आपको कोई भी problem कोई भी issue है तो आप हमें comment section पर comment करके बता सकते हैं आज के लिए बस इतने thanks for watching